नमस्कार दोस्तों, गांव वाला 108 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपका दोस्त बिरजू कुमार आप सभी को प्रकृति का आनंद दिलाने और घुमाने लिए आया है दरभंगा के Harahi Lake. प्रॉपर बातें करें तो वह है Kathalbari Darbhanga Harahi Lake. यह लेक इतिहास से संबंध रखता है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। हालांकि सरकार के द्वारा, नगर निगम के द्वारा इस तालाब का जीर्णोद्धार किया गया है। चारों तरफ आप देखेंगे तो एक तिहाई जो है आपको चारों तरफ सीढ़ियां देखने को मिलेंगी, जो कि छठ घाट यहीं पे मनाया भी गया था और मनाया भी जाता है। और ये जो तालाब है काफ़ी, यानी लेक जो है काफ़ी बड़ा है, यहाँ पे बोटिंग भी होती है। ये लगभग 1600 फीट लंबा है और चौड़ा 1000 फीट है। हालांकि वर्तमान में ये काफ़ी गंदा है, लेकिन इसे गंदा नहीं होना चाहिए। सामने आप देख पा रहे हैं एक मंदिर भी है, क्योंकि सुबह शाम जो लोग हैं अपना समय बिताते हैं। पार्क में जिस तरह से लोग आराम करते हैं, ठीक उसी तरह से यहाँ भी लोग आराम करने का काम करते हैं। लेकिन जिस तरह का गंदगी हमने देखा और भिखारियों को यहाँ पे सोते हुए देखा, मुझे लगा कि इसके अलावा कोई यहाँ पे आता जाता नहीं है। बाजू से सड़कें गुजर रही होती हैं, लोग यातायात कर रहे थे, सीटी मार रहे होते हैं, तो शोर शराबा होता रहता है। कहा तो ये भी जाता है कि इसकी खुदाई सैनिकों के क्वार्टरों के लिए उठी हुई जमीन सुरक्षित करने के लिए की गई थी। माना तो ये भी जाता है कि कभी यह शहर मुसलमानों की छावनी हुआ करती थी। इस तालाब से संबंधित कई प्रचलित दंत कथाएं भी हैं, जो हम आपको आने वाले समय में सुनाया करेंगे, क्योंकि यह 3 मिनट की वीडियो में हम नहीं चाहते कि आप बोर हों। यहाँ पे आप देखिए दीवार पे स्लोगन लिखा हुआ है, जिस पे लिखा हुआ है I love Darbhanga. इसके अलावा कई सारे मैसेज जो है दीवार पे दिए गए हैं। एक शॉट जो है इस पेड़ का ले लीजिए, आप देखेंगे कि इस लेक के चारों तरफ हरियाली है, क्योंकि यहाँ पे पेड़ लगाए गए हैं। सामने दरभंगा जंक्शन है, हमारा तिरंगा लहरा रहा है, और पीछे जो रोड क्रॉसिंग करने के बाद पीछे जो है सीएम लॉ कॉलेज है, वो भी हम आपको दिखाने का काम करेंगे और आने वाले समय में दरभंगा के कोने-कोने से आपको रूबरू कराएंगे। इसलिए इस वीडियो को देखने के पहले, मतलब पूरा देखने के पहले, ये रहा अपना सीएम लॉ कॉलेज, जो कि काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। शांत माहौल है, हालांकि गंदगी भरी पड़ी है। प्रशासन समय-समय पर अगर जागे तो यह स्वर्ग जैसा दिखेगा। दोस्तों, आने वाले समय में हम दरभंगा से आपको कोने-कोने की खबर आपको आप तक पहुंचाने का काम करेंगे। बस आपका काम है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और प्लेलिस्ट चेक हमेशा किया कीजिए, क्योंकि उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, जानने को मिलेंगी। अभी 2 एपिसोड आए हैं, आने वाले समय में बहुत सारे एपिसोड जो है आप देख पाएंगे और अपना प्यार दीजिएगा। यहाँ पे देखिए एक भाई साहब सोए पड़े हैं, शायद ये भिखारी हैं, इंसान हैं, सो रहे हैं। चलिए आज के इस व्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं एक नए व्लॉग वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।